जय हिंद दोस्तों, A2b2 study के यूट्यूब चैनल पर मैं रंजित केसरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 2 अक्टूबर और आज है गांधी जी की जयंती। आज से स्टार्ट हो रहा है d pharma entrance exam 2023 की counseling का सेकेंड राउंड का चॉइस फिलिंग। तो चॉइस फिलिंग लेकर के कौन-कौन से रूल्स होने वाले हैं आज की वीडियो में कंप्लीट हम समझने वाले हैं। दोस्तों 2 तारीख आज है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकेंड राउंड की न्यू चॉइस फिलिंग जो है वो 2 तारीख से लेकर के 4 अ, अक्टूबर तक आप सभी चॉइस फिलिंग यानी 3 दिनों तक आपको समय दिया रहा है। 2, 3 और 4 तक आप पूरी 12 बजे रात तक, ठीक है, 4 तारीख को 12 बजे रात्रि तक आप चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। इसके कुछ रूल रेगुलेशन है कि कौन से स्टूडेंट चॉइस फिलिंग कर पाएंगे, कौन नहीं कर पाएंगे। तो चलिए पूरे रूल को ध्यान से समझ लेते हैं। सबसे पहला रूल जो बताता है वो बताता है कि उपरोक्त तीनों चरणों की counseling में भाग लेने वाले अभ्यर्थी संबंधित चरण में counseling पोर्टल पर अपने लॉगिन आईडी के माध्यम से नए विकल्प भर सकेंगे तथा पूर्व में अपलोड किए गए विकल्पों को संशोधित या फिर अद्यतन कर पाएंगे। अभ्यर्थी अधिकाधिक विकल्पों का चयन करें। देखिए साफ तौर पे आपको बता दें, इस पहले नंबर पर यह कहता है कि आप चाहे फर्स्ट राउंड में हो, चाहे आप सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग कर रहे हो या फिर थर्ड राउंड में, आप तीनों ही राउंड में चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। लेकिन कब? जब आपने फर्स्ट राउंड में फ्लोट ऑप्शन का चुनाव किया हो या फिर आपने फर्स्ट राउंड में counseling करी ही ना हो उस दशा में। अब अगर आपने फ्रीज कर दिया है फर्स्ट राउंड में तो आप सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग नहीं कर पाएंगे। दूसरा नंबर पे कहता है कि प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय चरण में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रदेश के सभी जनपदों में बने राजकीय एवं अनुदानित polytechnic संस्थानों में बने केंद्रों पर किया जाएगा। ये मैंने आपको पहले बता रखा है। प्रथम 3 चरण केवल उत्तर प्रदेश राज्य के संयुक्त प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की counseling तथा प्रवेश के लिए ही है, यानी अदर स्टेट के बच्चे इस फर्स्ट टू थर्ड राउंड की जो counseling है इसमें भाग नहीं ले पाएंगे। अन्य राज्य के अभ्यर्थी चतुर्थ चरण से counseling में भाग ले पाएंगे। counseling के प्रथम एवं द्वितीय चरण में सीट आवंटन के पश्चात फ्लोट या फिर फ्रीज विकल्प का चयन करना आवश्यक होगा। यानी अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला हो या फिर सेकेंड राउंड में कॉलेज मिला हो, आपको फ्रीज या फिर फ्लोट चूज करना ही करना होगा, नहीं तो आप counseling की प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। फ्लोट विकल्प का चयन अगर आप करते हैं, आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ है, आपको कॉलेज पसंद नहीं है, उस दशा में आप फ्लोट ऑप्शन का चुनाव करेंगे तो आपको ये बत्तीस सौ पचास रुपये पेड करना अनिवार्य होगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, देखिए यहाँ पे दिया गया है सिक्योरिटी राशि counseling शुल्क ऑनलाइन जमा करना होगा। फ्रीज विकल्प का चयन करने की दशा में अभ्यर्थी को सीट एक्सेप्टेंस शुल्क यानी यही बत्तीस सौ पचास रुपये ऑनलाइन जमा करने के बाद अभिलेख सत्यापन यानी डीवी के हेतु जनपद में बने सहायता केंद्र पर जाना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पश्चात संस्था का प्रवेश शुल्क यानी जो आपका एडमिशन फी होगा वो आपको नियत तिथि ऑनलाइन जमा करना ही करना होगा और इसकी डेट जो है वो 15 अक्टूबर तक है।
जो भी स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में ही चॉइस फिलिंग करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा चुके हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, आप 15 अक्टूबर तक जो है अपना एडमिशन फ़ीस जो भी हो आपके कॉलेज का फर्स्ट ईयर का फ़ीस वो आपको ऑनलाइन पेड करना है 15 तक, ठीक है। हाँ, सेकेंड राउंड के जो बच्चे हैं उनके लिए डेट होगी वो 18 अक्टूबर तक होगी फीस पेमेंट का। प्रथम चरण में सीट आवंटन के पश्चात यदि कोई अभ्यर्थी फ्लोट विकल्प के चयन के पश्चात सिक्योरिटी राशि एवं counseling शुल्क जमा नहीं करता है तो वह द्वितीय एवं तृतीय चरण की counseling के लिए पात्र नहीं होगा। यानी आपको प्रथम चरण में कोई कॉलेज मिला हुआ है, आपने क्या किया, आपने फ्लोट ऑप्शन का चुनाव किया, आपको कॉलेज पसंद नहीं है, आपने फ्लोट किया कि आप सेकेंड राउंड में फिर चॉइस की फिलिंग कर पाएँ। लेकिन अगर आपने ये बत्तीस सौ पचास रुपये पेड नहीं किया, बहुत से बच्चों ने क्वेश्चन पूछा था, तो अगर आप ये ऐसा नहीं करते हैं तो आप सेकेंड राउंड में या फिर थर्ड राउंड में चॉइस फिलिंग नहीं कर पाएंगे, आप counseling की प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे और फिर आप फोर्थ राउंड से counseling कर पाएंगे। इसी प्रकार फ्रीज विकल्प का चयन करने के पश्चात यदि अभ्यर्थी निर्धारित अवधि में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराता, आपको कॉलेज पसंद आ गया, आपने कॉलेज को लॉक कर दिया, फ्रीज कर दिया, लेकिन आप डीवी वगैरह कराने नहीं गए, उस कंडीशन में आप तीन राउंड तक की counseling से पूर्णतः बाहर हो जाएंगे और जो आपने ये बत्तीस सौ पचास रुपये पेड किया है फ्रीज के बाद, ये भी आपको वापस नहीं किया जाएगा, इसका विशेष ध्यान रखेंगे। हाँ, अब क्या करेंगे वो जो कि फ्रीज कर दिए थे लेकिन डीवी कराने नहीं गए, तो आप फोर्थ राउंड से फिर से चॉइस फिलिंग करेंगे और आपको बत्तीस सौ पचास रुपये जो फीस है वो फिर से पेड करना होगा। ओके, फ्रीज विकल्प का चयन करने वाले अभ्यर्थी के द्वारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराए जाने पर सीट एक्सेप्टेंस शुल्क किसी भी दशा में वापस नहीं किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पश्चात अभ्यर्थी को अपने लॉगिन के अवशेष शिक्षण शुल्क counseling के निर्धारित समय अवधि पर पोर्टल के माध्यम से जमा करना होगा। जो आपका एडमिशन फ़ी है वो आपको जमा करना होगा। सेवेंथ नंबर पे आपको दिखा गया है कि अभ्यर्थी द्वारा मुख्य counseling के प्रथम एवं द्वितीय चरण में सीट फ्लोट करने की दशा में तृतीय चरण में आवंटित सीट स्वतः फ्री हो जाएगी। मान लीजिए आपने फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज चॉइस फिलिंग करी थी, आपको कॉलेज पसंद नहीं आया, तो आपने क्या किया, आपने फ्लोट ऑप्शन का चुनाव किया और साथ में आपने बत्तीस सौ पचास रुपये पैसा पेड किया। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए आपको सेकेंड राउंड में क्या हुआ, आप चले गए यहाँ पर सेकेंड राउंड में, अब आपने चॉइस फिलिंग किया फिर से। अब आपको क्या हुआ कि सेकेंड राउंड का जो रिजल्ट आया तो इसमें जो आपको कॉलेज मिला है ना, वो कॉलेज भी आपको पसंद नहीं आया। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ आपको जो कॉलेज है वो पसंद नहीं आया सेकेंड राउंड में, ठीक है, अलॉटमेंट रिजल्ट में। उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, आप फिर से फ्लोट ऑप्शन का चुनाव करेंगे। आपने फिर से फ्लोट किया, आपको कॉलेज पसंद नहीं आया तो आपने फिर से फ्लोट किया, थर्ड राउंड में चले गए। अब थर्ड राउंड में आपको ये बत्तीस सौ पचास फिर से नहीं पेड करना है। थर्ड राउंड में आपका रिजल्ट आएगा, यहाँ पे थर्ड राउंड में लिख दे रहा हूँ। थर्ड राउंड का जब रिजल्ट जारी होगा, आपको इसमें जो भी कॉलेज मिलेगा ठीक है, थर्ड राउंड में आपको जो भी यहाँ पर कॉलेज मिलेगा वो कॉलेज आपको फ्रीज या फ्लॉट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, वो ऑटोमेटिकली फ्रीज हो जाएगा, क्योंकि आपको दो बार चांस दिया गया कि आप एक बार counseling कराइए, कॉलेज पसंद नहीं है तो दो बार कराइए, लेकिन तीसरी बार आप नहीं कर पाएंगे। तीसरी बार में आपको जो भी कॉलेज मिला है वो आपको फ्रीज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अब आप उसमें डीवी कराइए मत कराइए, नहीं कराते हैं तो आप फोर्थ राउंड से फिर से counseling करा पाएंगे। देखिए ये छात्रों के मन में डाउट है कि सर थर्ड राउंड में तो आपने आप कॉलेज जो है वो फ्रीज हो जा रहा है, कॉलेज अपने आप फ्रीज हो जा रहा है। तो देखिए उस कंडीशन में क्या होगा, आपका जो जो बत्तीस सौ पचास रुपये है ना ये वापस नहीं होगा। लेकिन अगर आप फिर भी कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं जो आपको मिला हुआ है, आप फोर्थ राउंड से फिर से counseling करा पाएंगे, एक नए सिरे से आपको फिर से पेमेंट वगैरह करना होगा। ओके, मुख्य counseling के प्रथम एवं द्वितीय चरण में आवंटित सीट को फ्रीज करने एवं तृतीय चरण में आवंटित सीट स्वतः फ्रीज हो जाएगी। इस दशा में अभ्यर्थी को सर्वप्रथम सीट एक्सेप्टेंस शुल्क ऑनलाइन जमा करना होगा। अगर आपने अभी तक नहीं पेड किया है तो आपको पेड करना होगा ऑनलाइन पे। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए निर्धारित जनपद की सहायता पर जाना होगा आपको केंद्र पर, और आपका डीबी कराने के बाद आपकी जो कॉलेज की फ़ीस होगी वो ऑनलाइन अपनी प्रोफाइल को लॉगिन करके आपको डाउन जो है पेमेंट करना होगा। देखिए नाइन्थ नंबर पर लिखा गया है, मुख्य counseling में प्रतिभाग कर प्रवेश की कार्रवाई पूर्ण कर चुके जिन अभ्यर्थियों को कतिपय कारणों से, आपका कोई भी कारण हो, आप कॉलेज से दूर नहीं रह पा रहे हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो रही है, कॉलेज आपको पसंद नहीं है, आपने एडमिशन ले रखा है, ठीक है, सब कुछ कंप्लीट हो गया है, फीस पेमेंट वगैरह सब कुछ हो चुका है, अगर आपको लगता है कि कॉलेज मुझे पसंद नहीं है तो अंतिम दशा में आपको एडमिशन ले चुका है, आपको अध्ययन नहीं करना है, तो आप शेड्यूल के अनुसार निर्धारित अवधि में सीट को विड्रावल कर सकते हैं। आप प्रवेशित सीट छोड़ने वाले अभ्यर्थी counseling प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे एवं किसी भी दशा में 2023-24 में कहीं भी प्रवेश हेतु पात्र नहीं होंगे और आपका जो फीस होगा वो आपका वापस हो जाएगा, ये भी इसमें कहा गया है। वो डेट कब होने वाली है तो counseling जब एंड हो जाएगी, यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ डेट भी, कुछ स्टूडेंट होंगे जो ऐसे होंगे। तो देखिए एडमिशन सीट विड्रावल का जो डेट है वो 16 से लेकर के 18 अक्टूबर तक का समय आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों ये पूरी शेड्यूल थी, उम्मीद है आपको पूरी शेड्यूल अच्छे से समझ में आ गया होगा। जिनको भी थोड़ा बहुत भी डाउट होगा वीडियो को दो बार तीन बार देख लीजिएगा, क्योंकि आपके डाउट बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। और इस पूरे शेड्यूल को अगर आप समझ गए होंगे तो आपको counseling में आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब अंत में बात कर लेते हैं ये चीज़ की, सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग कब से होगी। तो सेकेंड राउंड की जो चॉइस फिलिंग है वो 2 अक्टूबर से होने वाली है, 2 अक्टूबर से चॉइस फिलिंग होगी। और ये कब से स्टार्ट होगी सर, तो ये जो है आपका एक पी एम से लेकर के एक पी एम से लेकर के तीन पी एम के बीच में स्टार्ट हो जाएगा। और अगर ऐसा नहीं होता है तो ये शाम के पाँच पी एम से लेकर के सात से आठ आठ पी एम तक जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और मैक्सिमम चांसेस हैं कि एक से लेकर के तीन बजे के बीच में आपकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो जिन भी बच्चों को चॉइस फिलिंग कराना होगा हमारे द्वारा, वो हमें Teligram पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे हमने कॉन्टैक्ट डिटेल आपको दे रखा है।